नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, सर्दियों का मौसम आ चुका है और इस मौसम में सबसे बड़ी एक आम समस्या वो है खांसी, जुकाम, बलगम वाली खांसी या फिर कफ। तो अगर आपको भी समस्या है खांसी की या फिर जुकाम की या फिर आपके गले में कफ है या दोस्तों आपके गले में खराश है, तो ये सब खत्म करके यानी कि खांसी, जुकाम, गले की खराश, इन्फेक्शन को ये बिल्कुल जड़ से खत्म कर देगा मात्र एक दिन के प्रयोग से। तो आपको करना क्या है, आपको लेना है दोस्तों अदरक यानी कि जिंजर, और ये जिंजर को क्या करना है, प-, अच्छे से आपको पानी से साफ कर लेना है और पानी से साफ करने के बाद में इस तरीके से आप इसका छिलका निकाल दीजिए। दोस्तों ये जो मैं नुस्खा आपको बता रही हूँ ये नुस्खा बहुत ज़्यादा कमाल का है और इसका जो रिजल्ट है आपको एक दिन में ही दिख जाएगा। तो आपको इस तरीके से पूरा छिलका इसका अच्छे से निकाल देना है। दोस्तों जिंजर यानी कि अदरक में क्या होता है, कैल्शियम, आयरन, विटामिन, और जो ये अदरक होता है इसकी तासीर होती है गर्म। ये आपके जमे हुए कफ को बिल्कुल ख़त्म करेगा, आपके गले की खराश को ख़त्म करेगा, आपके गले की इन्फेक्शन को ख़त्म करेगा और आपकी खांसी जुकाम को ख़त्म करेगा। अगर आपकी छाती में बलगम जमा है या गले में, नाक में कहीं पर भी बलगम, बलगम जमा हुआ है, कफ, कफ जमा हुआ है, तो उसको पिघला करके निकाल देगा। तो मैंने क्या किया है, यहाँ पे एक अदरक की गांठ को मैंने अच्छे से यानी कि इसका छिलका निकाल दिया है। अब आपको करना क्या है, जो बाकी का जो अदरक है इसको मैं हटा दे रही हूँ। तो इसको आप अच्छे से साफ करिए ताकि इसमें कोई धूल मिट्टी ना रहे। तो ये जो छिलके हैं अदरक के, इसको आप चाय वगैरह में यूज कर लीजिए। तो चलिए मैं इन सभी चीज़ों को हटाती हूँ और उसके बाद में आगे प्रोसेस आपको बताती हूँ। दोस्तों इससे पहले आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, दोस्तों मैं शेयर कर देना और चैनल को subscribe कर लेना। चैनल को subscribe करें, subscribe करने के बाद उससे बगल में जो बेल का आइकन है इसे जरूर प्रेस करें, साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करें। इससे होगा ये, जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, हमें अदरक का करना क्या है, अदरक को हम ग्रेट कर लेंगे यानी कि कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहें तो इसका पेस्ट बना सकते हैं। दोस्तों ये जो नुस्खा है ये बहुत ज़्यादा कमाल का नुस्खा है। आपको कितनी भी भयंकर खांसी आ रही हो, गले में खराश हो, ये खांसी को एक सेकंड में आपको फायदा देगा। एक सेकंड के अंदर आप इसे जब ट्राई करेंगे तो आप खुद ही मुझे thanks बोलेंगे। जब आप इसको लेंगे, इस नुस्खे को पिएंगे, तो दोस्तों आपके गले की जो जब खराश होती है तो गला हमारा दर्द करने लगता है जब बहुत खांसी आती है। आप देखना कैसे ये नुस्खा राहत दिलाता है।
ये नुस्खा यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे इसको ग्रेट कर लिया है और अब इसको हमें क्या करना है, इसका हमें निकालना है जूस। तो जूस निकालने के लिए आप चाहें तो किसी छन्नी की मदद से इसका जूस निकाल सकते हैं। मैं यहाँ पे क्या करूँगी, इसको कपड़े की मदद से इसका जूस निकालूंगी। कपड़े की मदद से इसका जो जूस है पूरा जूस निकल आता है बड़े आराम से, और छन्नी से भी निकल आता है। तो अब हमें करना क्या है, यहाँ पे मैंने एक कॉटन का कपड़ा ले लिया है और एक कटोरी में कॉटन कपड़ा डाल दिया है और अब इसमें हम ये सारा अदरक डाल देंगे। दोस्तों कपड़े की मदद से इसका जो जूस है बहुत अच्छे से निकल आता है और एक भी जूस इसमें नहीं बचता है। तो चलिए हम, मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से निकालना है। तो ये इस तरीके से आप कपड़े में इस जिंजर को डाल दीजिए, यानी कि अदरक को डाल दीजिए और इस तरीके से आप इसकी पोटली बना करके और आप इसका जूस बड़े आसान तरीके से निकाल सकते हैं। ये देखिए, ये पूरा जूस आपको अदरक से निकल आएगा, आसान तरीके से आप निकाल लेंगे। तो चलिए अब यहाँ पे मैंने ये जूस निकाल लिया है और ये जो बचा हुआ अदरक है इसको आप चाय वगैरह में, सब्जी वगैरह में आराम से यूज कर सकते हैं। और अब मैं आपको दिखा दूं, इस तरीके से अगर आप जूस निकालेंगे तो इसमें एक भी जूस नहीं बचता है, पूरा जूस आपको निकल आएगा अदरक का। तो चलिए अब चलते हैं अगले प्रोसेस पर, कैसे हमें लेना है इस नुस्खे को और कैसे यूज करना है। दोस्तों इस नुस्खे को आप जरूर ट्राई करना और खुद ही देखना इसका रिजल्ट, एक दिन में ही आपको पूरा आराम मिलेगा। खांसी में तो आपको 5 मिनट में आराम मिल जाएगा, इसे आप लेना जरूर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अदरक का जूस निकाल लिया है। अब इसके बाद में आपको करना क्या है, अब हम लेंगे एक छोटी सी कटोरी और अब इसमें हम डाल देंगे करीबन 1 चम्मच भर करके अदरक का जूस। जब आप अदरक का जूस यूज करें तो आप इस तरीके से चला करके यूज करिएगा। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे 1 चम्मच आपको अदरक का जूस ले लेना है और अब इसमें हम दूसरी सामग्री डालेंगे, वो है दोस्तों क्या है, शहद यानी कि हनी। हनी से क्या होता है, एक तो हनी भी हमारे खांसी जुकाम में फ़ायदा करता है, हमारे गले को ये ताजगी देता है और गले को फ्रेश करता है। और अब ये इस एक, एक फ़ायदा और है, इससे जो छोटे बच्चे होते हैं वो आराम से नुस्खे को खा सकते हैं, यानी कि ले सकते हैं। यानी बच्चे दवाई खाने में बहुत प्रॉब्लम करते हैं, वो मतलब खा नहीं पाते हैं आराम से। इससे क्या कर, आप जब शहद मिला देंगे तो बच्चे आराम से इसको खा लेंगे, आपको परेशान भी नहीं होना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने 1 चम्मच अदरक का जूस और 1 चम्मच शहद ले लिया है और अब इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। दोस्तों इससे पहले आप भूल जाएं तो आप वीडियो को पसंद आ रहा हो आपको, अगर आपको, तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल को subscribe कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना, जिससे होगा ये जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा मात्र 1 सेकंड में। और दोस्तों आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, मैं उस टॉपिक पर वीडियो आपके लिए अपलोड कर दूंगी। जिसको यानी कि जिस टॉपिक पर ज़्यादा कमेंट होंगे तो उस टॉपिक पर मैं आपके लिए वीडियो अपलोड किया करूंगी। तो अब इसके बाद में इसमें हम डाल देंगे 1 चुटकी नमक।
ये जो नमक होता है ये नमक गले की खराश को ख़त्म करता है और साथ ही साथ ये नमक कफ को भी पिघला करके निकालता है। तो आप इसमें एक चुटकी सेंधा नमक डाल दें, या फिर आप जो घर में सब्जी में नमक यूज करते हैं वो भी डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें काला नमक भी डाल सकते हैं। जो भी नमक आपके पास में है तो एक चुटकी नमक इसमें ज़रूर डालिएगा। तो अब इन तीनों चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है और लीजिए दोस्तों, ये नुस्खा आपका बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। अब आपको लेना कैसे है, आप अगर किसी छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो आप मात्र इतना सा दीजिए, यानी कि यानी कि चौथाई चम्मच आप छोटे बच्चों को दे सकते हैं। तो इस तरीके से चौथाई चम्मच सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम आपको देना है अगर किसी बच्चे को दे रहे हैं। अगर आप किसी बड़े को दे रहे हैं तो बड़े के लिए ये पूरा एक चम्मच है जितना मैंने प्याली में लिया है, ये पूरा सुबह, दोपहर, शाम, यानी कि एक एक चम्मच सुबह, एक चम्मच दोपहर, एक चम्मच शाम, तीनों टाइम आपको लेना है। तो मात्र इस नुस्खे को 3 दिन तक ले लीजिए, यानी कि 3 दिन तक सुबह, दोपहर, शाम आप इसे पी लीजिए। आप देखना आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम या सिर्फ खांसी ही है तब भी आप इसको ले सकते हैं। आप देखना आपकी जो खांसी जुकाम है और सर्दी खांसी जुकाम जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल को subscribe कर लीजिए।